Hello students, welcome to our channel. 22 November को Gujarat University की Bcom Sem 5 की एग्जाम थी और सब्जेक्ट था Cost & Financial Accounting. और इस सब्जेक्ट के अंदर यूनिवर्सिटी की पेपर में बहुत बड़ी गलती निकली। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो उनके कोर्स में थे ही नहीं, सिलेबस के बाहर के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो आप लोग ये देख सकते हो, अहमदाबाद मीडिया की एक पोस्ट भी मैंने यहाँ पे लगा के रखी है जहां पे लिखा गया है कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो सिलेबस के बाहर थे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कहां कहां गलती की है यूनिवर्सिटी ने और यूनिवर्सिटी को क्या एक्शन लेना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करें तो 14 मार्क का क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 3। अब ये सब्जेक्ट है आपका cost and financial accounting. Question number 3 जो था ना वो गलत था। एक्चुअली में इसमें जो क्वेश्चन पूछा था ना वो Bcom Sem 6 का पूछा था, मार्जिनल कॉस्टिंग वाला, जो कि सेम 5 में ऐसा कोई चैप्टर ही नहीं है। दूसरी उन्होंने गलती की है क्वेश्चन नंबर 5 एमसीक्यूज में, 4 एमसीक्यूज ऐसे थे टोटल 8 मार्क्स के जो कि बाहर से थे, मतलब कि जो उनके सिलेबस में नहीं थे। तो इस तरह से 22 मार्क की गड़बड़ थी पूरे पेपर के अंदर। अब मैं आपको पेपर भी बता देता हूं कि इस तरह का पेपर था यूनिवर्सिटी का, मेरे सामने पेपर भी है, आप लोग देख सकते हो पेपर के अंदर। ये मैं दोनों के लिए बात कर रहा हूं, इंग्लिश मीडियम और गुजराती मीडियम दोनों के लिए। और हमको बहुत सारे बच्चों के मैसेज भी आ रहे थे कि सर ऐसे सिचुएशन में यूनिवर्सिटी क्या करेगी, और बहुत सारे बच्चों ने हमको कंप्लेंट भी की थी कि सर ऐसा क्वेश्चन आपने करवाया नहीं है, बट एक्चुअली में ऐसा है कि यूनिवर्सिटी के बाहर का क्वेश्चन पूछा गया था। अब मैं आपको यहाँ पे पेपर भी बता देता हूं। पेपर में आप लोग देख सकते हो ये क्वेश्चन नंबर 3 है, देख सकते हो आप लोग 14 मार्क का एक क्वेश्चन होता है, ये मार्जिनल कॉस्टिंग वाला क्वेश्चन पूछा है, ये पूरा एक ही क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, और ये आपके सिलेबस के बाहर का क्वेश्चन था। ये जो है वो मार्जिनल कॉस्टिंग का क्वेश्चन पूछा गया था, और जो मार्जिनल कॉस्टिंग है और ये आपका आता है Bcom Sem 6 के अंदर, ठीक है, Bcom Sem 6 का पेपर इन्होंने पूछ लिया था। अब मैं आपको बताता हूं कि बहुत सारे बच्चों ने क्या-क्या दिक्कतें हमको बताई है। तो सबसे पहली चीज, बहुत सी कॉलेज में ये चेंज कराया ही नहीं है, जैसा था वैसा का वैसा ही रहने दिया है। कुछ कॉलेज में चेंजेस करवाए हैं। दूसरा, जिस कॉलेज में चेंज करवाया था उन्होंने डिक्टेशन किया है, मतलब कि ओरल बोल के चले गए, बहुत से बच्चों को समझ आया नहीं आया। और अगर मान लो बहुत सारा टाइम भी लग गया ये डिक्टेट करने में या मान लो चेंज करवाने में, तो ऐसे सिचुएशन में उनको एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए था, एक्स्ट्रा टाइम भी नहीं दिया गया। और ये बहुत आखिरी में ये बताया गया था कि ये क्वेश्चन गड़बड़ है और चेंज किया। उससे पहले क्या हुआ पता है, कुछ बच्चे तो 4 बजे ही निकल गए थे उनका पेपर दे करके, और ये जो चेंजेस है वो उससे भी ज्यादा लेट करवाए गए, जिससे बहुत से बच्चों तो छोड़ दिया है, कर ही नहीं पाए। और इसकी इफेक्ट पता है कहां देखने मिली, क्वेश्चन नंबर 3 गलत था तो क्वेश्चन नंबर 4 अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए, मतलब इसमें वो लोग कंफ्यूज हो गए, मोरल डाउन हो गया, और बहुत से बच्चों ने क्वेश्चन नंबर 4 भी छोड़ दिया जो अमालगमेशन चैप्टर का क्वेश्चन था, ठीक है। तो एक तो ये सबसे पहली गड़बड़ इन्होंने इसमें कर दी क्वेश्चन नंबर 3 में। दूसरी गड़बड़ इन्होंने कहां पे की है, तो जो क्वेश्चन नंबर 5 था एमसीक्यूज वाला उसमें भी गड़बड़ की है। इसमें जो क्वेश्चन नंबर 6 सेवन, एट और नाइन, मतलब कि ये चार क्वेश्चन जो है वो आउट ऑफ सिलेबस पूछे गए हैं, यानी कि आपके देखने जाए तो आठ मार्क के क्वेश्चन बाहर से थे। तो यहाँ पे भी बच्चे कंफ्यूज हो गए। और सेम चीज यहाँ पे भी जो चेंजेस करवाए गए वो बहुत कम कॉलेज में करवाए गए, और मान लो करवाए भी गए थे तो भी बच्चों को ढंग से वो पता ही नहीं चला कि कौन से क्वेश्चन में चेंज है कौन से क्वेश्चन में नहीं है। और जिस कॉलेज में चेंज नहीं करवाए वो बच्चे ने एमसीक्यूज छोड़ दिए थे, या तो फिर किसी ने कुछ भी टिक कर दिया था, तुक्का मार दिया था, ठीक है। और एक और चीज बताऊं तो मेरे को ये भी पता चला है कि कुछ कॉलेज के अंदर जो एग्जाम थी उसमें कॉलेज वालों ने आकर के इसके सही आंसर बता दिए थे। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि इसमें मार्क्स किस बेसिस पे कंसीडर किए जाने चाहिए, क्या जो एमसीक्यूज चेंज करवाए उस बेसिस पे या जो पुराने थे उस बेसिस पे ही मार्क्स देने चाहिए। मतलब सबसे बड़ी दिक्कत ही यहाँ पे यह है कि बहुत सी कॉलेज में चेंजेस हुए हैं, बहुत सी कॉलेज में नहीं हुए, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है। टोटल बाईस मार्क का सवाल है। तो मैं यहाँ पे Gujarat University को यही कहना चाहूंगा कि भाई आप लोग ना इसके मार्क्स दे देना बच्चों को। इसका रीजन यह है बहुत से बच्चे परेशान हुए हैं, बहुत से बच्चों को डर है कि वो फेल हो जाएंगे, ठीक है, तो बहुत से बच्चों का मोरल भी डाउन हो गया है। तो Gujarat University को यही रिक्वेस्ट है, अगर मेरा वीडियो ये यूनिवर्सिटी तक पहुंचता है तो आप इस पे सही एक्शन लीजिए और आपको जो भी लग, सही लगता है वो कीजिए, जिससे बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। एक और चीज मैं यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जब भी क्वेश्चन पेपर बनाते हैं तो एटलीस्ट दो से तीन बार अपने कोई अच्छे प्रोफेसर को दिखाए और चेक करवा के ही पेपर आगे भेजे अलग अलग कॉलेजेस में, क्योंकि इससे क्या होता है कि बहुत से बच्चों का मोरल डाउन हो जाता है, बहुत से बच्चों के मार्क्स कट जाते हैं, और मैं नहीं चाहता कि कोई भी बच्चे के साथ कुछ ऐसा हो। तो नेक्स्ट टाइम जब भी कोई भी तरह की टेस्ट या कोई एग्जाम ऑर्गेनाइज करे तो उसमें अच्छे से पेपर निकाले और सारे के सारे बच्चों को करेक्ट पेपर पहुंचना चाहिए। यही मेरी यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट है। और अगर मान लो कोई भी तरह की गलती हो जाए तो वो एग्जाम से पहले ही बता दे, क्योंकि बहुत सी बार ना कॉलेज वाले टाइम नहीं देते। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं ये पूरा वीडियो आप लोग यूनिवर्सिटी तक जरूर पहुंचाओगे और ये वीडियो आप लोग को यूजफुल भी हुआ होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you so much.